क्या DHA Phase 3 army allocation में आपके प्लॉट को मिल गई है POSSESSION, या फिर आपको करना पड़ेगा कुछ मजीद wait? You will get to know about that in this video. Welcome to the production of Property Gupshup. Last Friday को हमने एक वीडियो अपलोड की थी जिसमें हमने DHA Phase 3 army allocation की POSSESSION सेरेमनी को कवर किया था और आपको बताया था कि DHA Phase 3 के कौन-कौन से फेजेस में या कौन-कौन से सेक्टर्स में POSSESSION अनाउंस की गई है। अ, उस वीडियो के बाद हमें बहुत से क्लाइंट्स की या बहुत से लोगों की ये कॉल्स रिसीव हुई हैं कि हमारा प्लॉट जो है, अ, वो POSSESSION में फॉल करता है या वो लिटिगेशन से क्लियर हो गया हुआ है या इवन अभी वो लिटिगेशन एरिया में फॉल करता है। तो आज की वीडियो का जो प्राइमरी मकसद है, हम आपको इसके बारे में बताएंगे कि किन किन प्लॉट्स पे जो POSSESSION है वो अनाउंस कर दी गई है और कौन से ऐसे प्लॉट होल्डर्स हैं जो कि रेडिली अपना घर वहाँ जाकर बना सकते हैं। सबसे पहले बात करें DHA Phase 3 के सेक्टर डी की, तो डी, अ, जो सेक्टर डी है उसकी जो स्ट्रीट 1, स्ट्रीट 2, स्ट्रीट 3 और इवन स्ट्रीट 4 जो है इसमें कंप्लीट POSSESSION अनाउंस हो गई है। इसमें जितने भी प्लॉट्स हैं सब पे POSSESSION अनाउंस कर दी गई है, बीट नॉर्थ फेस और बीट साउथ फेस। अ, उसके बाद अगर हम बात करें रोड 2 की सेक्टर डी के, तो it was actually park facing और अभी भी ये पार्क फेसिंग, अ, स्ट्रीट है। अ, जो पार्क का काम है बाय the way वो, अ, बहुत तेज़ी से यानी कि डेवलपमेंट जो है वहाँ पे स्टार्ट कर दी गई है। अ, इस रोड पे टोटल मिला के 25 प्लॉट्स थे, जिसमें से प्लॉट 1 से लेकर 3 पे POSSESSION अनाउंस नहीं की, रिमेनिंग जितने भी प्लॉट्स हैं सब पे POSSESSION अनाउंस कर दी गई है। अ, सिमिलरली रोड 3 पे जो, अ, POSSESSION है that is, uh, in patches, plot number 33 से लेकर 51 तक POSSESSION है और फिर आगे 56 से लेकर 93 तक टोटल POSSESSION दे दी गई है। अ, सिमिलरली अगर हम बात करें स्ट्रीट 6 की और स्ट्रीट 7 की, तो स्ट्रीट 6 और 7 की भी पार्शल जो प्लॉट्स हैं, पार्शल, अ, जो है ना POSSESSION अनाउंस कर दी गई है। रिमेनिंग जो प्लॉट्स हैं वो, अ, अभी जो है लिटिगेशन एरिया में फॉल करते हैं। स्ट्रीट 6 में प्लॉट 8 से 21 और 7 में स्ट्रीट, अ, प्लॉट नंबर 12 से 16 और 22 से लेकर 31 तक की जो POSSESSION है वो अनाउंस कर दी गई है। अ, लास्ट में अगर हम बात करें जो सेक्टर डी और सेक्टर एफ की जो एडजॉइनिंग रोड है, उसमें सेक्टर डी के प्लॉट नंबर 1 से लेकर प्लॉट नंबर जो, अ, 14 है वहाँ तक POSSESSION अनाउंस कर दी गई है। मूविंग फर्दर अगर हम बात करें सेक्टर एफ की किन स्ट्रीट्स को POSSESSION दे दी गई है, तो सबसे पहले जो रोड 1 है जो कि एडजॉइनिंग है, अ, सेक्टर डी की और सेक्टर एफ की, अ, इसकी प्लॉट, इसके जो प्लॉट नंबर 1 से लेकर 4 तक हैं, सिर्फ इन 4 प्लॉट्स को POSSESSION, अ, अनाउंस की गई है। फिर अगर हम बात करें स्ट्रीट 1 की और स्ट्रीट 2 की, तो ये बहुत अच्छी लोकेशन की स्ट्रीट्स हैं सेक्टर एफ की, अ, और इनकी जो प्राइस है वो normally, uh, rest of the sector F से ज़्यादा भी होती है। अ, the reason being ये लेक के बहुत क्लोज हैं। अ, अगर हम स्ट्रीट 1 की बात करें तो प्लॉट नंबर 8 से 39 और स्ट्रीट 2 की बात करें तो टोटल 30 में से 11 से लेकर 30 जो प्लॉट नंबर 30 है, अ, इनको POSSESSION जो है वो अनाउंस कर दी गई है। जो रिमेनिंग प्लॉट्स हैं वो स्टिल जो है लिटिगेशन एरिया में फॉल करते हैं।
इसके बाद अगर हम बात करें स्ट्रीट एट की which is also the front open street तो इसमें भी जो है सारे प्लॉट्स को POSSESSION अनाउंस नहीं की गई, बल्कि सिक्स से लेकर ट्वेंटी थ्री के जो प्लॉट नंबर्स हैं या सीरीज़ है uh, सिर्फ इन प्लॉट्स को POSSESSION अनाउंस की गई है। मूविंग फर्दर अगर हम स्ट्रीट सेवन की बात करें तो इसमें भी पैचेस में जो है वो अनाउंस की गई है POSSESSION प्लॉट वन से एट, सेवेंटी से लेकर सेवेंटी टू और एटी सिक्स से लेकर जो नाइन्टी वन तक के प्लॉट्स हैं इन पे POSSESSION अनाउंस कर दी गई है। फिर अगर हम बात करें रोड फोर की तो टोटल ट्वेंटी सिक्स प्लॉट्स ऐसे हैं जिन पे POSSESSION अनाउंस की गई है। और सबसे जो अच्छी बात है, जो सबसे अच्छी स्ट्रीट थी सेक्टर एफ की जिसमें POSSESSION अनाउंस की गई है, that is street six. It is actually one of the most expensive street of sector F, the reason being कि ये पार्क फेसिंग है और इसमें टोटल सिक्सटीन प्लॉट्स थे और तमाम के तमाम प्लॉट्स पे POSSESSION अनाउंस कर दी गई है। अगर हम uh, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात की बात करें इसमें तो जो सेक्टर एफ है इसमें कुछ ऐसे प्लॉट्स भी थे जो दो कनाल के थे और वो रोड टेन पे सिचुएटेड थे। तो रोड टेन पे जो वन कनाल एंड जो टू कनाल प्लॉट्स हैं जो आपको स्क्रीन पे नज़र भी आ रहे हैं, इन तमाम प्लॉट्स पर जो है POSSESSION अनाउंस कर दी गई है। एंड आई रियली होप के uh, जो DHA की मैनेजमेंट है वो आहिस्ता आहिस्ता बाकी जो प्लॉट्स या जो बाकी एरियाज़ हैं उन पे भी डेवलपमेंट करेगी। uh, कुछ अरसे में आप देखेंगे कि जो बाकी रिमेनिंग प्लॉट्स हैं उन पे भी और सेक्टर ई में भी अनकरीब इंशाल्लाह POSSESSION जल्द अनाउंस होगी। uh, अगर आपको मज़ीद मालूमात चाहिए या मैप्स चाहिए जो आपको स्क्रीन पे देखने को मिले भी थे तो you can contact on our given numbers. I really hope you like our video and you find it very informative. We'll keep coming back with such videos. Thank you so much.